नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? बारहवें एपिसोड में आप सबका स्वागत है। अध्याय बारहवां, विदेशों में रटन। स्वामी जी का रटन सिर्फ़ भारत तक ही सीमित नहीं था। स्वामी जी को विचार आया कि सिंधी जो कारोबार के सिलसिले में भारत से बाहर विदेशों में रहते हैं, उनको मायावाद की लहर काफ़ी आगे ले गई है। उन्होंने भुला दिया है कि जीवन का उद्देश्य क्या है। भारत के आर्य ऋषि मुनियों की संतान होकर वे अपने धर्म, अपनी ऊँची सभ्यता को भूल गए हैं। उनका रहन सहन खान पान बिल्कुल बदल गया है। वे समझ रहे हैं कि खाने पीने, मौज मस्ती, eat, drink and be merry करने के लिए ही हम पैदा हुए हैं। धनवान बनना ही हमारी ज़िंदगी का लक्ष्य है। उन नशे की नींद में सोए हुए अपने भाइयों व बहनों को भौतिकवाद की आग से बचाना एवं उनको सच्चे सुख शांति का संदेश देना स्वामी जी ने अपना धर्म समझा। दूर देश में रहने वाले स्वामी जी के शिष्यों ने स्वामी जी से निवेदन किया कि उन्हें भूला नहीं जाए और स्वामी जी 1961 के शुरू में उनका निवेदन स्वीकार कर मलाया के दौरे पर गए। उस समय श्री परसराम वीरूमल सिंगापुर वाला उनका शिष्य उनके साथ था। उसने उस दौरे के बारे में जो लिखा वह हूबहू यहाँ देना ठीक होगा। प्रथम विदेश यात्रा। संत मनुष्यों के लिए ध्रुव तारे के समान है, वह उन्हें मंजिल की ओर ले जाते हैं। ऐसे सच्चे महात्माओं में सदगुरु श्री Swami Lilashah Maharaj जी ऊँचा स्थान रखते हैं। वे सच्चे योगीराज हैं, उनकी कथनी और करनी में कोई भेद नहीं था। वे जो भी कहते उस पर पहले स्वयं अमल करते। सादगी पसंद व उच्च विचारों की तो जैसे मूर्ति थे। वे हमारा निवेदन स्वीकार कर सिंगापुर पधारे थे और मलाया के भिन्न भिन्न नगरों का रटन किया करते थे। उस समय उनकी रहनी कहनी में कोई अंतर आए यह नामुमकिन था। विदेशों में सबका पहनावा व रहन सहन बेहद ऊँचा होता है, परंतु स्वामी जी का रहन सहन व पहनावा देखकर सब लोग आश्चर्यचकित हो जाते थे। स्वामी जी हमारा निवेदन स्वीकार कर बंबई से हवाई जहाज़ द्वारा रवाना होकर 2 जनवरी 1961 को रात्रि साढ़े आठ बजे सिंगापुर पहुँचे। वहाँ कितने ही सिंधी भाई बहन व अन्य हिंदुस्तानी भाई स्वागत व दर्शन करने के लिए आए थे। मलाया में वे डेढ़ महीना रहे, पर लोगों के दिलों पर तो ऐसी छाप छोड़ गए कि सिंधी, हिंदी व लोकल स्त्री पुरुष उनके दर्शन के आज भी प्यासे हैं। स्वामी जी सिंगापुर में 15 जनवरी तक रहे। वहाँ सिंधी एसोसिएशन के क्लब में माउंट बैटन रोड पर ठहरे थे। उनके निवास पर हर रोज सुबह सात से नौ बजे तक सिंधी, हिंदी, तमिल, चाइना व मलाई के लोग आते थे और योग क्रियाएँ सीखते थे तथा स्वास्थ्य के बारे में स्वामी जी सलाह मशवरा करते थे। स्वामी जी की अमली शिक्षाओं में से अनेकों ने लाभ प्राप्त किया और कितनों का अच्छा लाभ हुआ। शाम को सात से नौ बजे तक सत्संग भी होता था, जिसमें अनेक नर नारियाँ सम्मिलित होते थे। सोलह जनवरी को स्वामी जी मलाया फेडरेशन के दौरे पर निकले। उनके साथ दौरे पर मैं तथा डॉक्टर लोला थे। कुआलालंपुर में तीन दिन स्वामी विवेकानंद आश्रम में विराजमान थे, जहाँ पर भी सुबह दो घंटे यौगिक क्रिया सिखाते थे तथा बिना इलाज क्रियाओं की विधि बताते थे। शाम को पाँच से नौ बजे तक सनातन धर्म सभा मंदिर में स्वामी जी का तीन दिन तक सत्संग होता रहा, जिसमें सिंधी भाई और बहनों के अलावा गुजराती व सिख भी काफ़ी तादाद में थे।
स्वामी जी शारीरिक, मानसिक व आत्मिक उन्नति के विषय पर बताते थे। कुआलालंपुर से स्वामी जी 20 जनवरी रात्रि को मलीन रेलवे द्वारा रवाना होकर पियांग पहुँचे और वहाँ शहर से दूर श्री रामकृष्ण आश्रम में अनेक लोगों को यौगिक क्रियाएँ सिखाई। दो बार उनके प्रवचन भी हुए, यहाँ एक सप्ताह रहे। पेनांग के बाद टिपंग में तीन दिन रहे। वहाँ सिखों के गुरुद्वारे में उनका सत्संग हुआ। सिख भाइयों और बहनों पर स्वामी जी के उपदेशों का गहरा प्रभाव पड़ा। स्वामी जी यहाँ भी यौगिक क्रियाएँ सिखाते थे। टिपंग से रवाना होकर कुछ घंटे अपाह से होते हुए कैमरान हाईलैंड्स, जो कि मलाया की पहाड़ी पर शीतल स्थान है, वहाँ पधारे। वह स्थान समुद्र के ऊपरी भाग से पाँच हज़ार फुट ऊंचाई पर था। वहाँ दो दिन रुककर फिर कुआलालंपुर से होते हुए सीर अंबा में दो दिन रुककर पोर्ट डिक्सन में समुद्र किनारे एकांत में आकर रहे। वहाँ स्वामी जी सुबह व शाम को ज्ञान के अमृत धारा का जल पिलाते थे। वहाँ से मलाका में आए, वहाँ सिखों के गुरुद्वारे में तीन दिन रहे थे। वहाँ भी स्वामी जी ने वैसा ही कार्य जारी रखा। वहाँ के संत सोहन सिंह को स्वामी जी के संघ ने काफ़ी मोहित कर दिया। एक दिन विशेष रूप से गुजरातियों के यहाँ सत्संग हुआ। मलाका के बाद मार से होते हुए अकलोंग आए। यहाँ स्वामी जी ने लोगों को विशेष रूप से स्वास्थ्य व शरीर रक्षा के बारे में उपदेश दिया। इस प्रकार तीन सप्ताह रटन करके 8 फरवरी उन्नीस सौ इकसठ को वापस सिंगापुर आए। उस दौरे में स्वामी जी के साथ रहते हुए मैंने बहुत कुछ सीखा तथा आनंद प्राप्त किया। सिंगापुर में 12 फरवरी रविवार के दिन श्री रामकृष्ण मिशन आश्रम में स्वामी जी का सत्संग सुबह 11 से 12 बजे तक हुआ। लोगों को स्वामी जी के उपदेश ने मोहित कर दिया। मिशन के प्रेसिडेंट स्वामी सिद्धार्थानंद ने स्वामी जी के प्रवचनों की पैरवी की। वहाँ सबको भोजन खिलाया गया। पंद्रह फरवरी को स्वामी जी का अंतिम सत्संग सिंधी क्लब में हुआ। वहाँ स्वामी जी ने जो उपदेश दिया वह भूलने का नहीं है। सोलह फरवरी रात को आठ बजे स्वामी जी बंबई के लिए हवाई जहाज़ में बैठे। हवाई अड्डे पर सिंधी, हिंदी, गुजराती, सिख, तमिल, चाइना व अन्य कई स्वामी जी का दर्शन करने आए हुए थे। आज भी यहाँ हर कोई पूछ रहा है कि स्वामी जी फिर कब दर्शन देकर कृतार्थ करेंगे। तब से स्वामी जी का जन्मदिवस हर वर्ष यहाँ मनाया जाता है। धन्यवाद।